सर, अमेरिका ने आरोप लगाया है कि खालिस्तानी नेता पन्नू की हत्या की साजिश की गई, जिसमें भारतीय अधिकारी की संलिप्तता रही। भारत ने इस संबंध में जांच बैठा दी है। अमेरिका ने भारत पर दबाव बनाने के लिए अपने दो अधिकारी भी दिल्ली भेजे थे। इस बीच खबर है कि कनाडा के प्रधानमंत्री ने कहा है कि यही बात जब मैं कह रहा था तब कोई नहीं मान रहा था। इस सबको कैसे देखते हैं आप?
नीरज जी देखिए, गुरबत Gurpatwant Singh Pannun का तो हमें पता है कि कुछ दिनों से न्यूज़ में है ये।
जी। जी।
और ये न्यूज़ में पहले तो है कि आतंकवादी गतिविधियों के लिए लेकर के है।
जी।
लेकिन याद कीजिए कि 2020 में ही इसको भारत ने डिक्लेयर कर दिया था आतंकवादी।
जी।
इनफैक्ट वैश्विक आतंकवादी करना चाहता था, लेकिन इसने बल्कि मतलब इसने सिख्स फॉर जस्टिस बनाया है वहाँ।
जी।
और कई चीज़ें करता रहता है। जैसे लेटेस्ट देखिए उसने इस पर
एयर इंडिया में
एयर इंडिया का तो कमेंट दिया था उसने कि एयर इंडिया का हम बंद कर देंगे, और उसने याद दिलाई थी जो कनिष्का का हुआ था उसको याद दिलाया था। लेकिन ये बीच बीच में कुछ ऐसी गतिविधियां ऑर्गेनाइज करता रहा है, जैसे <clears throat> उसने एक Indian in Canada under threat करके विषय पर एक चर्चा आयोजित की थी।
जी।
फिर इसने ये भी कहा था कि इसके लिए यहाँ पर पंजाब में यहाँ के लिए कि खालिस्तान के ऊपर जो है रेफरेंडम होना चाहिए।
जी।
है वहाँ पर बात यहाँ की कर रहा है जहाँ पर कि कोई चर्चा ही नहीं है खालिस्तान की।
जी।
तो ये सब चीज़ें हैं जिसको कि देख करके कोई भी, अगर यही चीज़ मैं कहता हूँ अमेरिका के खिलाफ अगर कोई बोलता कहता तो अमेरिका कैसे रिएक्ट करता?
जी।
उनको भी ये एक सोचने वाली बात थी। और जैसे मैंने कहा था कि इसको तो 2020 में यूपीए यूपीए एक्ट के अंदर आ, उन्होंने पाबंदी लगा रखी थी भारत ने।
जी।
तो अगर ये हो रखा था तो क्या अमेरिका को पता नहीं था कि तीन साल से यूपीए एक्ट के अंदर ये है, और वो भी जैसे हम उनके कानून को इज्जत करते हैं वो हमारे कानून को भी रिस्पेक्ट करते हैं, इज्जत करते हैं।
जी।
तो ये चीज़ें तो उनको भी ये चीज़ पता होनी चाहिए थी।
जी।
दूसरा, जहाँ तक इसमें इसको भारत ने तो बहुत पहले केस टेकअप किया था, इसको नो नो फ्लाई उसमें डालिए कि ये कहीं बाहर आ जा नहीं सके, इसकी फंडिंग रोकिए, लेकिन ये चीज़ नहीं हुआ।
जी।
और अभी जो लेटेस्ट आई है, आप देखिए इतना बड़ा अगर कोई थ्रेट दे कि हम एयर इंडिया का विमान ही नहीं लड़ चलने देंगे, लोगों को बोल रहा है कि उसको चलने ही मत दो, ब्लास्ट करेंगे, मतलब ऐसी चीज़ें करने का ये तो एक तरह से ओपन टेररिज्म हो गई।
जी।
तो उसको क्या मैं अगर दूसरे शब्द में कहूँ तो क्या अमेरिका जो है, जो भारत विरोधी ऐसे तत्व हैं, उनको क्या अपना देना चाहता है?
जी।
इतनी चीज़ें होने के बावजूद अगर ये कहें कि नहीं आ, इसके खिलाफ ऐसी चीज़ हो रही थी, हालांकि भारत ने इसका संज्ञान लिया है और विदेश मंत्रालय ने तो बोला है कि भाई जो भी ऐसी चीज़ आती है और अमेरिका या हमारे जैसे भी मित्र देश हैं उनके यहाँ से अगर इस तरह की कोई चीज़ आती है तो हम उसको पूरा संज्ञान लेते हैं। उन्होंने जांच कमीशन भी बिठा दी है, हर एक चीज़ चेक करने की भी बात कही है उसमें। लेकिन वो जब आएगी वो तो चीज़ आएगी। बात सही है कि अमेरिका से उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र आए थे, सीआईए चीफ भी आए थे, सब आकर के यहाँ पर गए हैं और उन्होंने बात की थी। लेकिन मैं यही कहूँगा कि एक आदमी के ऊपर जिसकी करतूत सब देख चुके हैं, जिसके बारे में पूरा डोजियर भी अमेरिका को दिया जा चुका है और उसके बारे में एक ये बात कहना कितनी सही है गलत है मैं नहीं कह सकता, और मैं भी नहीं कहूँगा कि अमेरिका गलत है। अगर वो कह रहे हैं उस लेवल पर वो बात जा रही है तो उनकी भी बात कुछ हद तक सही होगी, और भारत अगर कह रहा है कि हम जांच करेंगे तो नेचुरली निष्कर्ष आएगा जो भी आएगा इसमें। लेकिन इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि आ, पन, जो पन्नू है ये आतंकवादी है, इसको ऑलरेडी भारत ने डिक्लेयर कर चुका है। तो अगर ऐसी चीज़ है तो इसमें तो आ, मुझे नहीं लगता कि कुछ इसमें सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि ये धमकी देना वहाँ भारत में जो हमारे राजदूत हैं, हमारा जो दूतावास के उसके खिलाफ इन्होंने बोला है उसने ये भी बोला है कि कर्मचारियों को रहने नहीं देंगे, उनके थ्रेट दिया गया है, सारी चीज़ें वहाँ पर होती रही हैं और वो कनाडा में हुई हैं और यहाँ भी अमेरिका के उसमें भी क्या ये एक थ्रेट नहीं दिखाता है कि एक आदमी जो ऐसे डायरेक्ट थ्रेट दे रहा है?
जी। जी।
तो ये जो चीज़ है ये आ, उसके खिलाफ तो जाता ही है। और अगर अमेरिका इस तरह का कह रहा है कि होना था जो उन्होंने रोक दिया, मैं तो कहूँगा अच्छी बात है, चलिए अगर उन्होंने ये चीज़ की, लेकिन अगर रोक दिया और उनको पता है इसकी आतंकवाद के बारे में, तो फिर क्यों नहीं उन्होंने ये कार्रवाई की? उसको उसको तो प्रश्रय बिल्कुल देना नहीं चाहिए दूसरी चीज़, जहाँ तक कनाडा के प्रधानमंत्री हैं अब बोल रहे हैं, बीच में तो मैं कहूँगा बोलती बंदी थी उनकी क्योंकि अपने यहाँ जो हुआ था उसके बारे में तो कुछ दे नहीं दे पाए थे वो ये टोटल बात हो रही है आ, अमेरिका में
जी। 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 जी
पन्नू के बारे में हो रही है, तो इस बारे में उनका बोलना अब कितना आ, सही है, होना चाहिए नहीं होना चाहिए तो गलत है, क्योंकि खुद उनके देश में उनकी बात नहीं सुनी जा रही है, तो हम क्या कितना सुने कहें ये तो नहीं कहा जा सकता। क्योंकि अगर उनकी बात उतनी सही होती तो जिस तरह अमेरिका ने ये बोला है, भारत ने तो तुरंत बोला है कि हम इसके कार्रवाई करेंगे और
जी। और कनाडा मामले में भारत ने कहा आप सबूत तो दो।
बिल्कुल एग्जैक्टली वही मैं कह रहा हूँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। कनाडा ने कनाडा को भी यही बोला है, अमेरिका ने सबूत दिया, उनके एनएसए आए, उन्होंने बात भी की, सब कुछ चला, तो भारत ने बोला कि ठीक है हम तो जो आप दे रहे हैं उसकी पूरी पूरी जांच करेंगे लेकिन जहाँ तक कनाडा ने तो अभी तक कुछ नहीं किया जहाँ तक जो नाम आ रहे हैं इसमें
जी। जी।
अधिकारियों के। अब कितने सही हैं, जिसने भी नाम लिया है वहाँ गुप्ता जो जिसकी बात की जा रही है इसमें आ, कितनी उसकी कितनी सार्थकता है, कितना सही है, कितना प्रेशर में है, नहीं है, आ, क्या बात कर रहा है।
जी।
तो ये जो है आ, मतलब आ, मैं तो यही कहूँगा कि आ, उस पर ज़रूर कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन <clears throat> पन्नू के खिलाफ भी अगर इतने सबूत भारत दे रहा है तो उस पर भी अमेरिका को कुछ न कुछ कार्रवाई करनी चाहिए।
करनी चाहिए। जी बिल्कुल सर।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।